हाय एवरीवन अब हम लोग बात करने वाले हैं कि API Data के साथ में लिस्ट कैसे बना सकते हैं और कैसे उसको रेंडर कर सकते हैं React Native के अंदर। सो, मैं कैसी लिस्ट की बात कर रहा हूँ एपीआई से क्या डाटा आने वाला है सब कुछ आपको बताता हूँ। पहले एक बार के लिए पॉइंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग एक एपीआई को कॉल करने के लिए फ़ंक्शन बनाएँगे और जो डाटा हमारे पास आएगा ना वो बेसिकली जेसन फॉर्मेट में होगा। सो, उसको रेंडर करने के लिए हम लोग मैप फ़ंक्शन यूज़ करेंगे। सारी सारा जो डाटा होगा हमारा डिस्प्ले हो जाएगा उसके बाद में कुछ स्टाइल भी ऐड करेंगे और ScrollView भी लगाएँगे ताकि हम लोग डाटा को जो लिस्ट होगी उसको स्क्रॉल कर पाए। ऑल राइट सो देखो यहाँ पे हमारे पास एक एपीआई है जिसके अंदर बहुत सारे पोस्ट्स का डाटा है। पोस्ट का डाटा मुझे कैसे पता है? यहाँ पे देखो पोस्ट्स लिखा हुआ है ना तो यहाँ पे कुछ body title user ID and ID सब कुछ है। सो, बहुत सारे पोस्ट है हमारे पास। अगर मैं सारे के सारे आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो मेरे हिसाब से कितने पोस्ट हैं? या हंड्रेड पोस्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो ठीक है। अगर हम लोग इसको यूआई के ऊपर दिखाएँगे यहाँ पे तो एक पूरी पूरी लिस्ट बनेगी हर एक ऑब्जेक्ट की जैसे कि ये पहला ऑब्जेक्ट है इसकी आईडी दिखेगी टाइटल दिखेगा बॉडी दिखेगी सेम सेकंड और थर्ड वाला और ये। सो, इन सब की हम लोग लिस्ट दिखाएँगे यहाँ पे और उनको स्क्रॉल भी करके देखेंगे प्रॉपरली स्क्रॉल कर रहे हैं या नहीं कर रहे ठीक है। सो, मैं इस यूआरएल को कॉपी करता हूँ कोड के ऊपर जाएँगे और हमारा काम करना स्टार्ट करते हैं ठीक है। इवन एपीआई क्या होती है एक सिंपल एपीआई कैसे कॉल कर सकते हैं ये मैं आपको लास्ट वाले पार्ट के अंदर बता चुका हूँ। वो एक सिंपल एपीआई थी वहाँ पे एक बहुत ही लिमिटेड डाटा था तो हमें लूप वगैरह की या फिर एपीआई रेंडर करने के लिए मैप फ़ंक्शन वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं थी राइट सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ सबसे पहले एक यूज इफ़ेक्ट लेता हूँ। आपको पता है कि यूज इफ़ेक्ट बेसिकली एक लाइफ साइकिल मेथड यूज़ करने के लिए हुक होता है और जब भी हमारा फ़र्स्ट टाइम कंपोनेंट रेंडर होगा तभी हमारी लिस्ट लोड करनी है हमें तो हम लोग इस फ़ंक्शन को हम लोग यूज़ कर रहे हैं। सो, मैं यहाँ पे रख लेता हूँ एक कॉन्स्ट एक फ़ंक्शन का नाम रखूँगा। जैसे कि मैं उसका नाम रख लेता हूँ गेट API Data और समथिंग जो भी आपको ठीक लगे आप रख सकते हो ठीक है? ये एक नॉर्मल फ़ंक्शन रहेगा और इसके अंदर हमारी एपीआई को कॉल करेंगे हम लोग। सो, यहाँ पे मैं यूआरएल ले लेता हूँ सबसे पहले। कॉन्स्ट मैंने यूआरएल कॉपी कर रखा है तो उसको मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा स्ट्रिंग के जैसे ठीक है? स्ट्रिंग मतलब कोट्स लगा दूँगा आगे और पीछे। और अभी इस फ़ंक्शन को हम लोग कॉल करेंगे यहाँ पे इस तरीके से ठीक है? अब जब ये हमारा ये वाला फ़ंक्शन कॉल होगा तो एपीआई अपने आप कॉल हो जाएगी। बट एपीआई हमारी असिंक तरीके से चलती है प्रॉमिस रिटर्न करती है तो उसको हम लोग हैंडल करने के लिए असिंक एंड अवेट यूज़ करने वाले हैं। सो यूआरएल की मैं यहाँ पे स्पेलिंग ठीक कर देता हूँ और यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे एक और कॉन्स्ट ताकि जो एपीआई का डाटा होगा उसको हम लोग यहाँ पे गेट कर पाए। तो मैं रिज़ल्ट नाम लिया और यहाँ पे यूज़ करूँगा फेच मेथड ठीक है? देखो, जब भी हम लोग डेटा को डाटा को गेट करते हैं ना, तब हम लोग उस टाइम यूज़ करते हैं गेट मेथड एपीआई का। एपीआई के मेथड्स होते हैं। एक गेट मेथड होता है जब हम लोग डाटा को गेट करते हैं। जब हमें कुछ स्टोर करवाना होता है, जैसे कि फॉर्म की वैल्यूज़ को स्टोर करवा रहे हैं, तब हम लोग यूज़ करते हैं पोस्ट। कुछ डाटा को डिलीट करना होता है, तब हम लोग यूज़ करते हैं डिलीट मेथड। और जब भी हम लोगों को कुछ डाटा अपडेट करना होता है, तब हम लोग पुट या फिर पैच दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं।
और इवन यहाँ पे जो फेच मेथड है ना, ये एपीआई कॉल करने के लिए काम में आता है। जो इसका बाय डिफ़ॉल्ट मेथड होता है वो गेट होता है, तो इसलिए हमें यहाँ पे डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बट जब भी हम लोग आने वाले टाइम के अंदर, आने वाली वीडियोस के अंदर पोस्ट मेथड, डिलीट मेथड या फिर पुट या फिर पैच मेथड यूज करेंगे, तो यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे कि हम लोग ये वाले मेथड का टाइप यूज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐसे एक मेथड हमें डिक्लेयर करना होता है और यहाँ पे बता, बताना होता है कि हम लोग यहाँ पे पुट यूज कर रहे हैं, पोस्ट यूज कर रहे हैं। गेट डिक्लेयर करने की कभी भी जरूरत नहीं होती बिकॉज ये बाय डिफॉल्ट मेथड होता है। अगर कोई भी मेथड पास नहीं करते तो फेच जो ये वाला फंक्शन है अपने आप उसको गेट मेथड मान के चलता है कि आप लोग गेट मेथड से डाटा को फेच करने की कोशिश कर रहे हो। सो मैं यहाँ पे यूआरएल पेस्ट कर देता हूँ, हमारा यूआरएल आ गया। अच्छा, और जैसे आपको पता है कि ये प्रॉमिस रिटर्न करता है तो हम लोग यहाँ पे अवेट यूज कर लेंगे। और ये असिंक क्यों यूज करते हैं, ताकि इसके अंदर हम लोग अवेट कीवर्ड यूज कर पाए। अगर यहाँ पे असिंक नहीं होगा तो हम लोग अवेट कीवर्ड यहाँ पे यूज ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आफ्टर दैट हम लोग क्या करते हैं, एक और कॉन्स्ट लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा, इसको मैं लेट ले लेता हूँ, कॉन्स्ट नहीं लेता हूँ यहाँ पे, ताकि मैं इसके अंदर दोबारा डाटा को स्टोर करवा पाए। सो रिजल्ट के अंदर मैं फिर से जो रिजल्ट के अंदर पड़ा है उसके डाटा को जेसन फॉर्मेट में, बिकॉज अभी जो जो इसका डाटा है ना वो जेसन फॉर्मेट में नहीं है, उसको जेसन में स्टोर करवाने के लिए मैं यहाँ पे जेसन मेथड के साथ यूज करूंगा और यहाँ पे भी अगेन मुझे अवेट ही यूज करना पड़ेगा। अब ये डाटा मुझे चाहिए स्टेट के अंदर, तो स्टेट के अंदर मैं यूज करने के लिए एक कॉन्स्ट लेता हूं अगेन, यहाँ लेता हूं डाटा सेट डाटा और इसकी मैं एक स्टेट बना लेता हूं, यूज स्टेट, और इसके अंदर मैं बाय डिफॉल्ट लगा देता हूं इस तरीके से। बाय डिफॉल्ट इसके अंदर ब्लैंक है, कि कोई भी डेटा नहीं है, ठीक है। एंड आफ्टर दैट यहाँ पे मैं यहाँ पे यूज कर, कर लेता हूँ सेट डेटा और इसके अंदर जाएगा हमारा इस तरीके से रिजल्ट, ठीक है। अब हमारे इसके अंदर रिजल्ट आ गया और जैसे ही हम लोग रिजल्ट को रेंडर करने की कोशिश करेंगे तो हमें कौन सा मेथड यूज करना पड़ेगा, हमें बेसिकली यहाँ पे यूज करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं एक व्यू ले लेता हूँ, ठीक है। इवन मुझे डायरेक्टली ScrollView लगा देना चाहिए यहाँ पे, बट मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं ScrollView की जरूरत क्यों पड़ती है, इसीलिए मैं पहले आ, एक नॉर्मल व्यू ले रहा हूँ, ठीक है। सो जब भी हम लोग इसके अंदर डाटा को स्टोर करवाते हैं, उसको इटरेट करना चाहते हैं, उसके ऊपर लूप चलाना चाहते हैं, तो हमें मैप फंक्शन यूज करना पड़ता है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपली यूज करेंगे कि अगर डेटा डॉट लेंथ, सबसे पहले कोट्स लगाना पड़ेगा, ठीक है, डेटा डॉट लेंथ, ये चेक करने के लिए कि डेटा के अंदर कुछ लेंथ है या नहीं है, ठीक है। सो इसके बाद मैं क्या करूंगा, अगर कुछ डाटा नहीं है तो फिर लूप चलाने की जरूरत ही नहीं है ना, तो अगर उसके अंदर है तो हम लोग यहाँ पे मेथड यूज करेंगे। सो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे डेटा डॉट मैप फंक्शन, ठीक है। और अगर इसके अंदर कुछ रिजल्ट नहीं है देन हम लोग यहाँ पे करेंगे, लिखेंगे नल। सो मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ डेटा, अच्छा ये तो हम लोगों ने लिख दिया ना। सो इसके अंदर ये कॉल बैक फंक्शन लेता है जो मैप होता है, तो इसके अंदर आप लोग एक आइटम वाला पैरामीटर लोगे और यहाँ पे अगेन आपको एक व्यू चाहिए, एक व्यू लोगे आप अगेन, इस तरीके से इसको क्लोज करोगे, इस तरीके से, और इस व्यू के अंदर आप टेक्स्ट लेके जो आइटम आप भी, जो भी आइटम आप इसमें प्लेस करना चाहते हो टेक्स्ट वगैरह, वो आप कर सकते हो। जैसे कि सबसे पहले मैं लेट से आईडी प्रिंट करने की कोशिश करता हूँ तो मैं यहाँ पे लिखूँगा टेक्स्ट और यहाँ पे आइटम डॉट आईडी इसको स्टोर करूँगा एंड यहाँ पे आईडी आई गेस प्रिंट हो जानी चाहिए। बट एक चीज़ हमें करने की ज़रूरत नहीं है, जो एक्स्ट्रा ब्रैकेट है ना, ये लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये आप यहाँ से हटा सकते हो, ठीक है? अदरवाइज़ आप यहाँ पे आपको रिटर्न लिखने की ज़रूरत पड़ेगी, हमको यहाँ पे रिटर्न लिखने की ज़रूरत नहीं है। सारी की सारी आईडी दे आ, आ गई यहाँ पे बट ये स्क्रॉल नहीं हो रहा है यहाँ पे। एक चीज़ तो ये है। सेकंड चीज़ हमें थोड़ा सा इसका टेक्स्ट बड़ा करना चाहिए तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ आईडी ठीक है? अच्छा मुझे कैसे पता चला कि इसके अंदर आईडी है? तो आप यहाँ पे देखोगे ना एपीआई में देखो आईडी यूज़र आईडी टाइटल और बॉडी हर एक ऑब्जेक्ट की चार कीज हैं। तो इसीलिए मुझे पता चला और मैं अपने सबको अपने आप प्रिंट कर दिया हैंडल करके। सो, हम लोगों ने मैंने यहाँ पे आईडी लिख दी तो अब आपको यहाँ पे आईडी लिखा हुआ मिलेगा पहले देन यहाँ पे आ गया। सो, मैं इसमें थोड़ी स्टाइल भी ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे और मैंने क्या करा इसको स्टाइल दे दिया लेट से ट्वेंटी ठीक है? ट्वेंटी चलेगा। थोड़ा सा अब ये बड़ा दिखने लगेगा आपको ठीक है? बट इसके साथ साथ हमें आईडी के साथ साथ और भी चाहिए जैसे आप टाइटल भी प्रिंट करवाना चाहते हो। तो आपने यहाँ पे टाइटल लिखा। उसके बाद में आप यहाँ पे लिख सकते हो टाइटल प्रॉपरली टाइटल आ गया and same last one body भी ऑब्जेक्ट था वहाँ पे। यहाँ पे आप चेक करोगे तो आपको बॉडी भी मिल जाएगा। सी दैट वन ठीक है? तो हम लोग यहाँ पे बॉडी को भी प्रिंट कर देते हैं। बॉडी एंड बॉडी बट ये सारा का सारा घोच पोच लग रहा है, ठीक है? तो इसको हमें ठीक करना चाहिए। एंड ये थोड़ा स्क्रॉल भी नहीं हो रहा, इसको भी हमें ठीक करना चाहिए। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ? सबसे पहले थोड़ा सा स्टाइल ऐड करता हूँ मैं। यहाँ पे लिखूँगा स्टाइल और स्टाइल में आपको कुछ ज़्यादा नहीं, बस दो तीन चीज़ें लिखनी है। जैसे कि सबसे पहले आप लिख सकते हो मार्जिन देना चाहो पैडिंग दे देते हैं, ठीक है? पैडिंग लेट से आपने दी यहाँ पे ट्वेंटी ठीक है? थोड़ा सा दोनों साइड स्पेस हो गया। उसके बाद में बॉर्डर बॉटम कलर तो आप यहाँ पे कोई भी कलर दे सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। Grey and border bottom with आप चाहो तो लेट से आपने एक पिक्सल दे दी, ठीक है? तो आप देखोगे यहाँ पे सबके सामने हमें बॉर्डर आ गया बट ये स्टिल स्क्रॉल भी नहीं हो रहा। और मैं चाहता हूँ कि जो आईडी है ना, थोड़ा सा इसके ऊपर अलग से हम लोग स्टाइल लगाएँ तो मैं इसका लगाता हूँ बैकग्राउंड कलर और ये दे देता हूँ मैं लेट से थोड़ा सा लाइट डी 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 ठीक है? तो हल्का लाइट बन जाएगा ये। एंड here we go ठीक है? बट जैसा मैंने आपको बताया स्क्रॉल नहीं हो रहा तो स्क्रॉल नहीं हो रहा तो आपको क्या करना है? जो ये व्यू है ना, इसकी जगह पे जस्ट ScrollView लगा लो आप। यहाँ से ऊपर से इंपोर्ट करना बिल्कुल मत भूलना, जैसे ये भी के लिए अच्छा हैंडलर से इंपोर्ट हो गया, मुझे हैंडलर से इंपोर्ट नहीं करना, मुझे इसको React Native से इंपोर्ट करना है, ठीक है? सो जो ये स्क्रॉल है, हमने यहाँ पे यूज़ कर लिया, और जो व्यू है लास्ट वाला, इसको मैं ScrollView के अंदर चेंज कर दूँगा। एंड here we go अब ये स्क्रॉल भी होना चाहिए प्रॉपरली लेट मी चेक ये आप देख सकते हो, ठीक है? तो जितना का जितना सारा का सारा डाटा है, ये प्रॉपरली हमारी लिस्ट के अंदर आ गया। So that's all for this part कुछ क्वेश्चन है, कुछ क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys.